तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आज की हमारी इस वीडियो पर। आज की वीडियो होने वाली है बहुत ही खास आपके लिए, ये बहुत ही अच्छा अपडेट है जो कि अभी-अभी हाल ही में आया है। यदि आप India Post Payment Bank का स्टेटमेंट आपको ज़रूरत पड़ती है डाउनलोड करने की, तो स्टेटमेंट आपको मंथली ईमेल पर आता था, लेकिन अब आप कभी भी किसी भी टाइम स्टेटमेंट को आप डाउनलोड कर सकते हैं। आपको जितना चाहिए उतने डेट का मिल जाएगा, आपको जब ज़रूरत है तभी पा सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप किस तरह से डाउनलोड करेंगे। और दोस्तों यदि आपको वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक ज़रूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। ठीक है, तो यहाँ पास हम सबसे पहले ओपन करेंगे इस पर ये India Post Payment Bank का एप्लीकेशन। इसके बाद हमें इस पर क्या करना है, अपना एम पिन डाल करके इसको करना होगा login. ठीक है, तो यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कैसे करना है ये आप सबको पता ही है कि किस तरह से रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। तो यहाँ पास हम अपना एम पिन डाल देते हैं, उसके बाद में करते हैं इसको login. तो यहाँ पास देख सकते हो दोस्तों कि हमने यहाँ पे अपना जो अकाउंट है हमने login कर लिया है। अब इसके बाद अपन क्या करते हैं, जब आपको यहाँ पे ट्रांजैक्शन आपको देखना होता है तो आप किस तरह से ट्रांजैक्शन देखेंगे, इस पे हम बात करने वाले हैं। तो अपन को यहाँ पे click करना है, स्टेटमेंट का जो ऑप्शन है व्यू स्टेटमेंट में click करेंगे। यहाँ से अपन 10 ट्रांजैक्शन को देख सकते हैं, जैसा कि आप सभी जानते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पास पासबुक में click करना है। ठीक है, अभी आपके फ़ोन में भी इसी प्रकार से आ रहा होगा कि आप किस तरह से डाउनलोड करेंगे। ठीक है, तो अभी क्या है कि जो ये एप्लीकेशन है इसे हमें करना पड़ेगा पहले अपडेट। यदि आपका एप्लीकेशन अपडेट है तो इसमें शो करेगा, इसे हम अपडेट करेंगे तो हम चले जाएंगे सीधा प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर से हम इसको कर लेंगे अपडेट। अपडेट जैसे करेंगे तो वहाँ पास हमें स्टेटमेंट डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, तो ये प्ले स्टोर हमारा ओपन हो रहा है, थोड़ा नेट स्लो है आज। IPPB यहाँ पास हम सर्च करेंगे, मोबाइल बैंकिंग आ जाएगा आपका। IPPB आपको सर्च करना है, यहाँ पास अपडेट आएगा, अपडेट पे आपको click कर देना है। जैसे ही आप अपडेट पे click करेंगे थोड़े टाइम में आपका जो एप्लीकेशन है अपडेट हो जाएगा और यहीं से आप इसे ओपन करेंगे। ठीक है, हम इसे ओपन पे click करते हैं। ओपन में click करने के बाद थोड़ा इंटरफेस इस प्रकार से आपको सामने देखने को मिलेगा। इसके बाद आपका जो भी एम पिन है उसे आप यहाँ पास फिल करेंगे। एम पिन फिल करने के बाद ठीक है, यहाँ से आप देख सकते हो, अभी हम आपको दिखाएंगे कि स्टेटमेंट डाउनलोड करने का ऑप्शन है और जिस तरह से आपका password जो बनता है वही से बनेगा। तो यहाँ पास हम गए, यहाँ से व्यू लास्ट टेन ट्रांजेक्शन पे click करते हैं। इसके बाद हम पासबुक में click कर रहे हैं। अब यहाँ पे पूरा शो हो रहा है, देख सकते हैं एक महीना, दो महीना, तीन महीना, कितना आपको ट्रांजैक्शन चाहिए, या फिर आप यहाँ पर डेट रेंज सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको किसी पार्टिकुलर किसी डेट की अगर स्टेटमेंट चाहिए तो हम यहाँ पे वन मंथ की सिलेक्ट करते हैं। देख सकते हैं आप टिक मार्क यहाँ पे आ गया है। यदि आप व्यू पासबुक में click करेंगे तो इसका पूरा डाटा दिखेगा। यदि आप डाउनलोड करना चाहते हैं और उसकी प्रिंट की ज़रूरत है, आपको कहीं पे देना है, तो यहाँ से आप इसमें यक्स करके पीडीएफ में दबाने के बाद पीडीएफ में सिलेक्ट कर लेंगे आप, या फिर आपको एक्सेल में चाहिए तो एक्सेल भी कर सकते हो, पीडीएफ सही रहेगा। पीडीएफ पे आप करने के बाद यहाँ से देख सकते हो कि आपका जो ईमेल है वह सक्सेसफुल डाउनलोडेड हो जाएगा। ठीक है, तो आप इस प्रकार से अपने मोबाइल में या फिर किसी में भी कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि जो आपका अकाउंट है उस पर ईमेल आईडी लिंक होना ज़रूरी है। यदि आपके अकाउंट में, ठीक है, ईमेल आईडी लिंक नहीं है तो फिर वह डाउनलोड नहीं हो पाएगा, आपको प्रॉब्लम जाएगी। ठीक, और तो दोस्तों ऐसे ही आप डाउनलोड करेंगे अपनी मोबाइल। तो दोस्तों इसी प्रकार से आप डाउनलोड कर लेंगे आपका स्टेटमेंट जो भी होगा और मस्त आप कहीं पे भी लगा सकते हो। ठीक है, तो यही वीडियो हमारी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, और वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक ज़रूर करें, और यदि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हम मिलते हैं आपसे इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thanks for watching. देखते रहिए, मस्त रहिए।